यहाँ तक पहुँचने के लिए ना मैंने काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल किया है। ये जो मेरा लाइफ आप अभी देख रहे हो ना, ये तो कुछ भी नहीं है, मतलब कुछ भी नहीं है, इसका वन परसेंट भी नहीं था मेरे पास। मेरे पास आज के डेट में जो भी कुछ है ना, ये भगवान का दिया हुआ है, ये मेरा खुद का मेहनत का है। तो मैं आपको एक चीज़ ज़रूर बताना चाहूँगी, चाहे अगर लड़का आगे बढ़ रहा है तो आज की सोसाइटी में लड़कियों को भी आगे बढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। भाई देखिए, कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता। अगर कोई काम जैसे दस हज़ार की नौकरी अगर कोई लड़का कर सकता है, क्यों कर रहा है वो? क्योंकि उसको अपना घर चलाना है, गृहस्थी चलाना है। और यही अगर लड़की भी दस हज़ार की नौकरी करना शुरू कर दे तो बर्डन कम होगा कि नहीं? धीरे धीरे करके ही ना हमारी सैलरी बढ़ती है, एक बैक ही हमारी सैलरी नहीं बढ़ेगी, कभी भी नहीं बढ़ेगी। आप कहीं पे भी जाओगे, किसी से भी मिलोगे ना, मतलब बहुत साल बाद या एक साल या दो साल बाद, तो लोग आपसे ये चीज़ बोलते हैं कि अकेले हस्बैंड तो कमा रहे हैं ना, तो तुम्हें कमाने की क्या ज़रूरत है, तुम कितना कमा लेती हो, तुम्हारे नौकरी करने से क्या घर चल जाता है, तुम्हारे नौकरी करने से क्या बिटिया पढ़ लेगी, तुम्हारे नौकरी करने से क्या आजू बाजू जो भी प्रॉब्लम्स हैं, समस्याएं हैं, वो सॉल्व हो जाएगा। सबसे पहले ना ये सारे जो क्वेश्चंस हैं ना, ये लिटरली पूछे जाते हैं। ये ये ना आप कहीं पे भी जाओगे, किसी भी रिलेटिव से मिलेंगे ना, तो आप देखना है कन्वर्सेशन में ये बात उठती ही है और ये करते हैं लोग। जब आप गांव से दूर आते हो ना तो लड़की थोड़ी सहमी हुई रहती है, भले ही वो पढ़ी लिखी हो, लेकिन वो ना अपना दायरा उसको पता है, वो ज़्यादा निकलती नहीं है बाहर। लेकिन धीरे धीरे करके वो खुलना शुरू करती है। पता है कब वो खुलना शुरू करती है? जब बड़ों का सपोर्ट हो घर, जब सास ससुर का सपोर्ट हो घर पे, जब हस्बैंड का सपोर्ट हो सर पे। धीरे धीरे करके लड़की और एक स्टेप आगे बढ़ती है। पढ़ी लिखी है, कोशिश करती है वो कमाने का। और ना यहाँ पे जब हम कमाने वाला बात कर रहे हैं ना, तो ये कोई ऐसा नहीं है कि आपको दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार की नौकरी करना ज़रूरी है। आप सबसे पहले देखो कि आपकी क्या ज़रूरत है। अगर आपको सात हज़ार की नौकरी मिल रही है और बहुत ही आपको दूर जाना है तो मत कीजिए वो नौकरी, क्योंकि आने जाने का खर्च ही आप नहीं निकाल पाओगे, तो वैसे नौकरी करने का फ़ायदा नहीं है। अगर आपको लगता है कि आप दूर जा रहे हो, आपको इतना पैसा मिल रहा है और आप ना स्टोर भी कर रहे हैं, मतलब आप सेविंग भी आपकी हो रही है, तो मैं आपको बेशक ये बोलूँगी कि सपोर्ट कीजिए, अपने फैमिली को सपोर्ट कीजिए। आपको नौकरी करना ज़रूरी है और करनी भी चाहिए। हम लड़की हैं, हम एक औरत हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि हमको चार दीवारी के अंदर ही रहना है, हमें काम करना है। भाई हम काम नहीं करेंगे तो हम इंडिपेंडेंट कैसे होंगे? और काम करना पैसा कमाना ही नहीं होता, काम करने से ना हम खुलते हैं, हमें लोगों आस पड़ोस में क्या हो रहा है उसकी भी जागरूकता होनी ज़रूरी है। धीरे धीरे करके हम लोगों से मिलते हैं, हमें पता चलता है कि वो लोग कैसे हैं। हम जिस जगह नौकरी करने जा रहे हैं, मेरा एक्सपीरियंस वहाँ से मिल रहा है। कभी कभार आप देखना कि हमें कोई ज़रूरी नहीं कि पहला नौकरी हम करने गए तो वो हमें पसंद आ गया है, दस बीस हज़ार का नौकरी, और हम वो कंटिन्यू कर रहे हैं, ऐसा नहीं होता है ना। हो सकता है वहाँ का माहौल पसंद ना आए तो उसे छोड़ करके हम स्विच कर जाते हैं कहीं और। तो ये क्या है? ये है एक्सपीरियंस। तो अगर कोई लोग ये कहता है ना आपको कि लड़की हो तुम्हें अपना दायरा मेंटेन करना चाहिए, तुम्हें ये देखना चाहिए, तुम्हें वो देखना चाहिए, फलाना ढिमकाना, तो मैं आपको यही करूँगी, फोकस ऑन योर सेल्फ. मुझे लगता है कि बहुत ही रेयर है कि अगर मैं किसी से मांगती हूँ तो मुझे मिलता है। मुझे नहीं लगता कि सबके साथ ये चीज़ आ, मतलब प्रिवेल करती होगी। होता होगा ऐसा कि हाथ फैलाने की ज़रूरत हो। तो भगवान के then से मेरे पास इतना है आज के डेट में कि मुझे किसी से भी हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं है। मैं कड़ी मेहनत करती हूँ, आज के डेट में मैं यहाँ पहुँची हूँ। तो आपको भी किसी से डरने की ज़रूरत नहीं है। अगर कोई बड़े बुज़ुर्ग कुछ कह देते हैं ना कि भाई ये मत करो या वो मत करो, तो ठीक है, आप समझ लीजिए, लेकिन प्यार से भी हमें उनको समझाना है। जब हम उनको समझाएंगे ना अपनी स्थिति क्या है, तो उनको बेशक समझने समझ में आएगा। बहुत सारे लोग तो अपने घर पे जॉइंट फैमिली में रहते हैं, तो अकेले अगर एक आदमी कमाता है तो उसके दिमाग में, उसके शारीरिक पूरे उसमें कितना प्रेशर रहता है। अगर आप थोड़ा सा भी उनका प्रेशर अपने अंदर ले लेते हो ना, तो ये बहुत एक होता है ना, मतलब आप, मतलब मैं इसको बयान नहीं कर पा रही हूँ, एक वर्ड में मैं नहीं बता पा रही हूँ, लेकिन बहुत ज़्यादा बोझ हल्का हो जाता है। जब घर की बहू कमाना शुरू करती है ना, सबके चेहरे पे एक मुस्कान तो दिखता ही है, लेकिन हो सकता है फीलिंग आपको पता ना चले, लेकिन कहीं ना कहीं वो स्माइल करते हैं, कहीं ना कहीं उनका आशीर्वाद ही आपको आगे लेकर जाता है। तो हमें बुज़ुर्ग को उनका उनका जो बात है ना, उनको माइंड में नहीं लेना है, लेकिन तरीके से उनको समझाना पड़ेगा भाई कि हम अगर औरत हैं तो हमारा भी हक है नौकरी करने का। माँ बाप ने हमें पढ़ाया है, कोएड में हमने पढ़ा है, एजुकेशन लिया है, तो जितना एजुकेशन एक लड़का ने हासिल किया है उतना ही एजुकेशन लड़की भी तो हासिल कर रही है। तो जब एजुकेशन वाइज हम बराबरी कर सकते हैं तो हम आ, कमाई में क्यों नहीं बराबरी कर सकते, हम नौकरी करने के टाइम में क्यों नहीं बराबरी कर सकते हैं। तो ये आज के डेट में मुझे आप लोगों से कुछ मुझे लगा कि आमने सामने आ करके बातें कर लिया जाए, क्योंकि बहुत आप लोगों के कमेंट आ रहे थे, मेल्स आ रहे थे कि भाई प्रिया हमने यूट्यूब चैनल शुरू किया है, हमें मोटिवेट कीजिए। प्रिया ने जब यूट्यूब चैनल शुरू किया था ना, तो किसी ने कुछ नहीं किया था, किसी ने कुछ नहीं किया था, ना ही मेरे परिवार के किसी सदस्य ने एक वीडियो तक देखा था, किसी ने सब्सक्राइब तक नहीं किया था। धीरे धीरे करके मैंने अपना बेस स्ट्रॉन्ग किया है। आप जा करके देख लेना, जो मेरा यूट्यूब का एक दो साल है ना, वो पूरा ब्लैक है, और ब्लैक भी है, लेकिन उसमें मैंने उस ब्लैक को बहुत ही कलरफुल बनाया है अगर देखा जाए तो। क्यों कलरफुल बनाया है? क्योंकि वहाँ मैंने दो साल अपने बिटिया को पोर्ट्रे किया है, उसको मैंने सिखाना चालू किया था कि किस तरीके से पढ़ाई करना है धीरे धीरे करके। वो जो मॉन्टेरी मॉन्टेसरी क्लासेस होते हैं ना, वो मैं एजुकेशन मैं देखती थी यूट्यूब में, बहुत मैंने सीखा, तब जा कर के बिटिया का फिज़िकल एजुकेशन मैंने वहाँ पर के वहाँ पर जा कर के you know setup किया है, उसको मैंने सिखाना शुरू किया है। हम यूट्यूब में बहुत सारी चीज़ों से कमा सकते हैं। आप मेहनत करना शुरू कीजिए, पहले तो आप फोकस कीजिए कि आपका लाइन कौन सा है, कंटेंट आप कौन सा प्रोड्यूस करना चाहते हैं। दूसरी बात यह है कि आप एडिटिंग में थोड़ा सा फोकस कीजिए। अगर आपको एडिटिंग नहीं आती है तो ऐसे बहुत सारे टेक्निकल you know आपको चैनल्स मिल जाएंगे जहां आप जा करके उनका हेल्प ले सकते हो। तो टेक्निकली थोड़ा सा हमें साउंड होना ज़रूरी है। बाद में आप पैसा देखिएगा, अर्निंग बहुत ही बाद में आता है। तो पहले ना हमें रीच करना पड़ता है अपने लोगों तक, हमें परिवार बनाना पड़ता है, हमें मेंबर्स बनाने पड़ते हैं। धीरे धीरे करके आपके पास स्पॉन्सर्ड आएंगे। कम से ही आप शुरू कीजिए ना। मैंने तो स्पॉन्सर्ड लेना शुरू किया था पाँच हज़ार छः हज़ार से, जबकि मुझे बाद में पता चला कि इस वीडियो में जो मैंने स्पॉन्सर्ड लिया था ना तो बहुत ही कम लिया है। तो कभी-कभी हमें लॉस होता है, लेकिन उस लॉस से हमें पता भी चलता है कि हमें कहाँ पे नेगेटिव नहीं होना है। तो लॉस जो होता है ना अपना, उस वो भी एक तरीके का एक्सपीरियंस है। हम गिरते हैं ना फिर हम उठते हैं, और जब हम उठते हैं ना तो जो हम दौड़ लगाते हैं ना सभी को पीछे छोड़ देते हैं। तो मेरे हस्बैंड का कुछ ऐसा सीन है ना कि वो इस स्टेट में नहीं रहते हैं, वो दिल्ली में नहीं रहते हैं, वो उनका दूसरा स्टेट है। तो आने जाने का टाइम बहुत ज़्यादा, मतलब ढाई से तीन घंटे लग जाता था। तो वहाँ पे ना वो पीजी में रहते हैं। उनको भी लगता है ना कि हाँ परिवार दूर है, तो एक टेंशन तो कहीं ना कहीं बना ही रहता है, क्योंकि जब आप किसी से इतना प्यार करते हो ना, परिवार से इतना प्यार करते हो ना, तो जब आप छोड़ करके मीलों दूर चले जाते हो ना, तो दिल जो है ना वो मानता नहीं है। सीरियसली आपको बता रही हूँ। और कुछ ऐसी फीलिंग आने लगती है, तो मुझे उनको सपोर्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। मुझे उनको बोलना पड़ता है कि आप अपना काम करो और मैं यहाँ अपना काम कर रही हूँ। इसीलिए आज के डेट में मैं इतनी स्ट्रांग हूँ। मैं क्यों इतनी स्ट्रांग हूँ? क्योंकि मैं अगर स्ट्रांग नहीं रहूँगी तो मैं अपने परिवार को स्ट्रांग नहीं रख पाऊंगी। ये मेरे लिए अब लगता है कि बहुत ही छोटी चीज़ है। अकेले जीती हूँ, अकेले सारी चीज़ें करती हूँ, घर को मेंटेन करने के साथ साथ बिटिया का पढ़ाई, बिटिया का लिखाई, मेरा खुद का पर्सनल सारी चीज़ें, यूट्यूब से रिलेटेड जितना भी पंगा है उन सब को झेलते हुए मैं आगे बढ़ती हूँ। और साथ ही साथ हस्बैंड से भी हर दिन बात करती रहती हूँ कि आप ठीक हो ना। जब मैं इतना कुछ अपने अकॉर्डिंगली कर सकती हूँ, अपने मेहनत के बलबूते पे कर सकती हूँ ना, तो आप लोग क्यों नहीं कर सकते हो? आप लोगों को डीमोटिवेट होने की ज़रूरत नहीं है। मैं जितने भी वीडियोस पब्लिश करती हूँ उनमें से आप लोगों के जब motivation वाले you know feedbacks मिलते हैं, कमेंट मिलते हैं ना, तो मुझे ऐसा लगता है कि भाई एक परसेंट लोग भी अगर मेरे से इन्फ्लुएंस हो रहे हैं ना, तो बहुत बड़ी बात है मेरे लिए। वो अगर आप ऑफिस जाने वाले हैं, आपको तीन चार लोग कुछ भी बोलते हैं तो मत सुनिए यार, सुनने वाला तो है ही नहीं। आप कमाओगे ना, पॉकेट में डालोगे ना, तो वही आपकी सेविंग होगी और वही उसी से आपका घर चलेगा। आपको कोई और नहीं देने वाला है। जब आपको काम पड़ेगा ना तो आपको कोई भी कुछ नहीं देने वाला है। ये आप और आपके हस्बैंड दोनों मिल बांट करके हम चलेंगे, आगे बढ़ना है हमें। तो बस दोस्तों, आप लोगों से ना यही बातें करने के लिए आज मैं आई थी। मुझे लगा कि आप लोगों से कुछ चीज़ें शेयर कर देनी चाहिए। हम फैमिली हैं, परिवार हैं, तो आपस में थोड़ा बहुत बातचीत तो हमें करना है। जिस तरीके से होम डेकोर के सारे वीडियोज़ मैं आप लोगों से शेयर करती हूँ ना, आप लोग मेरे को फीडबैक देते हो, सजेशंस देते हो, कॉमेंट करते हो, तो मुझे लगा कि अब आपने जितने भी कॉमेंट्स किए हैं उसका थोड़ा बहुत आप लोगों का ना रिएक्शन मैं थोड़ा सा शेयर कर दूँ। मुझे भी लगा कि आपको motivation की ज़रूरत है, इसीलिए आज मैं आई हूँ। तो फिर मिलेंगे एक अलग सा नया सा वीडियो लेकर। Till then take care, bye bye.